आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, जब भी आप अपने WhatsApp पर किसी को भी मैसेज सेंड करते हैं, ऑडियो मैसेज सेंड करते हैं, तो आपका जो मैसेज है वो सेंड नहीं होता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इस प्रॉब्लम को किस तरीके से फिक्स कर सकते हैं। तो जैसे आप यहाँ पे ऑडियो रिकॉर्ड करके सेंड करते हैं तो जो ऑडियो है वो सेंड नहीं होती है, या फिर एरर आ जाता है, या फिर यहाँ पे जो क्रॉस का निशान है वो आ जाता है, या फिर कुछ इस तरीके का निशान आ जाता है। तो इस प्रॉब्लम को आसानी से फिक्स करेंगे। तो इस प्रॉब्लम को फिक्स करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करना है। मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन करने के बाद थोड़ा नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद थोड़ा नीचे आना है एंड यहाँ पे आपको बैकअप एंड रीसेट का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। सिंपल से आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं रीसेट फ़ोन का एक ऑप्शन है, आपको इस पर क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको तीन सेटिंग्स देखने के लिए मिल जाती हैं, reset network setting, reset all setting and erase all data. तो हमें कुछ नहीं करना है, आपको कोई भी सेटिंग्स पे क्लिक करना नहीं है, सिर्फ आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका पासवर्ड और आपका फिंगरप्रिंट मांगेगा, तो यहाँ पे मैं अपना अपना फिंगरप्रिंट लगाऊंगा एंड फिंगरप्रिंट लगाने के बाद रीसेट नेटवर्क नेटवर्क सेटिंग का एक ऑप्शन है, तो आपको रीसेट नेटवर्क सेटिंग पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपकी नेटवर्क से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम है वो फिक्स हो जाएगी। अब आपको क्या करना है, अब आपको अपने डाटा को ऑन रखना है एंड ये भी पता करना है कि आपके सिम में डाटा है या नहीं है, इतना आपको चेक कर लेना है। चेक करने के बाद आपको क्या करना है, आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पे आपको WhatsApp को सर्च करना है। WhatsApp को सर्च करने के बाद यहाँ पे अगर ओपन की जगह अपडेट लिख के आता है तो आपको सिंपल से आपको अपने WhatsApp एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। WhatsApp एप्लीकेशन को अपडेट करने के बाद आपको क्या करना है, दोबारा से अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेना है एंड यहाँ पे थोड़ा नीचे आना है एंड यहाँ पे आपको ऐप्स का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है एंड आपको ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक कर देना है। ऐप मैनेजमेंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको सबसे नीचे WhatsApp देखने के लिए मिल जाएगा। WhatsApp को ढूंढना है एंड WhatsApp पे क्लिक कर देना है। WhatsApp पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा नीचे आना है एंड स्टोरेज एंड यूजेस पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे दो ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। अगर आपने बैकअप लेके रखा है या फिर आप अपना डाटा नहीं चाहते हैं तो आपको क्लियर ऑल डाटा पे क्लिक करना पड़ेगा, जैसे कि आप यहाँ पे कर सकते हैं। अगर आपके में इंपॉर्टेंट WhatsApp में कोई डाटा है तो आपको यहाँ से क्लियर कैच कर देना है। क्लियर कैच करने के बाद आपको बैक चले जाना है एंड यहाँ पे आपको अपने मोबाइल की जो पावर बटन होती है आपको इसे दबा के रखना है। जैसे आप इसे दबा के रखेंगे तो आपको ऑप्शंस देखने के लिए मिलेंगे रिस्टार्ट का और पावर ऑफ का। तो आपको यहाँ से इसे पावर ऑफ नहीं करना है, आपको रीस्टार्ट करना है, ठीक है। तो आपको ऊपर यहाँ पे स्वाइप कर देना है, रीस्टार्ट कर देना है। जैसे आप रीस्टार्ट करेंगे तो आपका मोबाइल स्विच ऑफ होगा एंड ऑटोमेटिकली स्विच ऑन हो जाएगा। बस आपको इतना कुछ कुछ कर लेना है एंड अपना जो नेटवर्क है वो आपको चेक कर लेना है, आपके डिवाइस में नेटवर्क आ रहा है या नहीं आ रहा है, या फिर आपके सिम में डाटा है या नहीं है, बस आपको इतना चेक करना है एंड आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। अब आप WhatsApp पर किसी को भी वॉइस मैसेज रिकॉर्ड करके सेंड करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपकी ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी और जो वॉइस मैसेज है वो सेंड हो जाएगा। तो कुछ इस तरीके से आप इन सेटिंग्स को अप्लाई करके अपनी ये प्रॉब्लम फिक्स कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।